दोस्तों नमस्कार, Ajmera Tech की तरफ से आप सभी दोस्तों को नमस्कार। इस वीडियो में बात करेंगे कि जब Adobe After Effects 2021 को रन करते हैं तो हमारे सामने ऐसा एरर आ जाता है। इस एरर में लिखा हुआ है sorry installation failed, system requirement not met, see the minimum system requirement for more details, error code 190। इस एरर को कैसे सही करते हैं, इसके दो तरीके के बारे में बात करेंगे। चलते हैं स्क्रीन की ओर। फर्स्ट तरीका, प्रॉपर्टी पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी पर जाना है और इसमें कंपैटिबिलिटी पर क्लिक करना है। Run this program is compatibility mode 4 पर क्लिक कर देना है और इसमें विंडो 8 सेलेक्ट कर लेना है। अप्लाई करके ओके कर देना है। अब Adobe After Effects को इंस्टॉल करेंगे तो ये इंस्टॉल होने लग जाएगा। दोस्तों आपका फर्स्ट स्टेज से सॉल्यूशन नहीं होता है तो इसका दूसरा तरीका है। आपको सी ड्राइव में जाना है, प्रोग्राम फाइल पर जाना है, कॉमन्स फाइल पर जाना है, एडोब डेस्कटॉप कॉमन पर जाना है, एच डी बॉक्स पर जाना है और इसमें सेटअप वाले ऑप्शन पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी में चला जाना है। इसमें कंपैटिबिलिटी पर क्लिक करके run this program is compatibility mode 4 पर क्लिक कर देना है और विंडोज 8 सेलेक्ट करके इसे अप्लाई करके ओके कर देना है। इसी तरह ऊपर वाले सेटअप पर भी प्रॉपर्टी पर जाकर कंपैटिबिलिटी पर जाकर run this program is compatibility mode 4 पर क्लिक करके विंडो 8 सेलेक्ट करके अप्लाई और ओके कर देना है। अब इस सॉफ्टवेयर को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लेना है तो हमारा After Effects रन होने लग जाएगा। दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।